हाय एवरीवन, लाइव हैं क्या हम लोग? चलो भगवान का शुक्र है फाइनली लाइव हो गया है। <clears throat> स्टार्ट करते हैं। एक तो एनर्जी वैसे ही ख़त्म हो जाती है स्टार्टिंग में, क्लास के स्टार्टिंग में क्लास टाइम से नहीं चलती है, पता नहीं क्या प्रॉब्लम है, क्यों नहीं चल के देता। कोई नहीं, इसके बारे में बात करती हूँ। अगर मेरे ही लैपटॉप में या मेरी एंड से कोई प्रॉब्लम चल रहा है तो इसको रिजॉल्व कराते हैं, अदरवाइज़ देखते हैं क्या कर सकते हैं। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। आज हम करने वाले हैं November 2022 award and honours के क्वेश्चन। तो फटाफट से स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। ये मेरा कंप्लीट GA कोर्स है एसबीआई एग्जाम के लिए। यहाँ पर आप SHEETAL कोड यूज़ कर सकते हैं, इससे आपको मैक्सिमम ऑफ मिल जाएगा। बैंकिंग सुपर एलीट का भी ये पार्ट है। इसके अलावा F C I A G 3 crash course आप कर सकते हैं। ये 15 दिसंबर से शुरू हो चुका है, यानी कि कल से ये शुरू हो गया है। 15 डेज़ का क्रैश कोर्स है फास्ट ट्रैक प्रिपरेशन के लिए। इसमें आपको मेरी सारी जीए की क्लासेस मिल जाएंगी, प्लस सभी सब्जेक्ट की क्लासेस मिल जाएंगी। SHEETAL कोड अप्लाई करना है और आपको मैक्सिमम डिस्काउंट इस कोड पर मिल जाएगा। मैम प्लीज़ लास्ट थ्री मंथ्स का करे current affairs रिविजन करा दीजिए। लास्ट थ्री मंथ्स का आई थिंक मैंने कराया हुआ है, वो तुम देख लो, बट कोई दिक्कत नहीं है। मैं वापस से तुम्हें कुछ ना कुछ मैराथन सेशन तुम्हारे लिए ज़रूर लेके आऊँगी नियर फ्यूचर के अंदर। ठीक है, उसके अलावा ये एफ सी आई कोर्स जो है इसमें 400 से 500 एम सी क्यूज़ आपके होने वाले हैं, तो इसको आप परचेज कर सकते हैं। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा Oliveboard ऐप का, तो वहाँ से Oliveboard ऐप को डाउनलोड कर लेना। ये सारे कोर्सेज आपके बैंकिंग सुपर एलीट का प्लान का पार्ट है, तो आप 2624 में सिक्स मंथ की वैलिडिटी का बैंकिंग सुपर एलीट ले सकते हैं, जिसमें आपको ये सभी कोर्सेज मिल जाएंगे, प्लस 2000 से ज़्यादा मॉक टेस्ट मिल जाएंगे। SHEETAL कोड का यूज़ करें। ऐप डाउनलोड करने के लिए लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। Next is there as per the Forbes India's hundred richest list 2022 released in November 2022, who has topped the list with the net worth of 150 billion US dollar? Answer क्या होगा? ओके, तो अब यहाँ पर मुझे बहुत सारे लोगों का आंसर देखने को मिल रहा है। कुछ लोगों का सही है, कुछ लोगों का गलत है इधर। ठीक है, बहुत अच्छे। करेक्ट आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा? फोर्ब्स इंडिया ने 100 रिचेस्ट की लिस्ट यहाँ पर निकाली, जिसमें यहाँ पर इंडिया की तरफ से कौन रहा? इंडिया की तरफ से टॉप पर रहे गौतम अडानी। गौतम अडानी जो है यहाँ पर उनकी 150 बिलियन यूएस डॉलर की नेटवर्थ थी, और यहाँ पर इन्होंने इनकी जो वेल्थ थी 2021 में, उसको नियर अबाउट 2022 के अंदर इन्होंने ऑलमोस्ट ट्रिपल कर लिया है, यानी कि थ्री टाइम्स बढ़ चुकी है। उसके अलावा अडानी जो है ये यहाँ पर रिचेस्ट पर्सन इंडिया होने के साथ साथ फॉर्ब्स ने इनको बताया है वर्ल्ड का second richest person after Elon Musk, यानी कि इन्होंने बर्नार्ड अर्नोल्ड, इन्होंने जेफ बेजोस, इन्होंने बिल गेट्स, सबको पीछे कर दिया। इस लिस्ट के अकॉर्डिंग 16.4 बिलियन यूएस डॉलर जो किसके हैं, सावित्री जिंदल जो कि चेयरपर्सन है ओपी जिंदल ग्रुप की, ये बनी है इंडियाज रिचेस्ट वुमेन। तो अब आपको दोनों चीजें याद रखनी है, Gautam Adani India's richest man और इंडियाज रिचेस्ट वुमेन कौन सी है, Savitri Jindal with 16.4 billion US dollar, और गौतम अडानी के कितने हैं, 150 मिलियन यूएस डॉलर है। इसके अलावा मुकेश अंबानी यहाँ पर दूसरे नंबर पे रहे और तीसरे नंबर पे रहे आपके राधा कृष्णन धमानी अवेन्यू सुपरमार्ट से। याद रखना गौतम अडानी का नेटवर्थ 150 बिलियन यूएस डॉलर्स है, जबकि मुकेश अंबानी का है 88 बिलियन, राधा कृष्णन धमानी का है यहाँ पर 27.6 बिलियन यूएस डॉलर। इस क्लास के पीडीएफ के लिए आपको ज्वाइन करना है SHEETAL SHARMA 01 पर। अभी जितने भी लोग क्लास के अंदर प्रेजेंट है, वीडियो को प्लीज लाइक कर दीजिए, अपना अटेंडेंस मार्क कर दीजिए इधर, ठीक है। ओके गेमर, देखते हैं यहाँ पर क्या किया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आ चुका है, which of the following points are correct with respect to 11th edition of Federation of India Chambers of Commerce and Industry FICCI Global Sports Summit Turf 2022 and India Sports Award 2022। Answer यहाँ पर क्या होगा? सबसे पहला कह रहा है मानव रचना एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन जो है सेक्टर 14 फरीदाबाद हरियाणा, इसको यहाँ पर मिला है best school promoting sports award. Answer क्या होगा? Yes ma'am, this is correct. दूसरा कह रहा है द्रोणाचार्य अवार्डी और पहले रणजी क्रिकेटर रह चुके हैं जो सरकार तलवार, जो कि डायरेक्टर फॉर स्पोर्ट्स हैं इस मानव रचना एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन के अंदर, उनको मिला है life time achievement award. Is this right और wrong? Yes, this is also right. Next यहाँ पर है अवनी लखेरा जो कि इंडियन पैरालंपियन है, पैरालंपिक्स के अंदर, पैरालंपिक्स के अंदर ये दो मेडल जीत के लाई थी, one gold and one bronze medal जीत के लेके आई थी। और राइफल शूटर हैं ये, इन्होंने दो मेडल जीते थे टोक्यो 2020 पैरालंपिक्स में। इनको यहाँ पर ऑनर किया गया है as the para sports person of the year award. ये सब कुछ कहाँ पर हो रहा है? फिक्की के ग्लोबल स्पोर्ट्स समिट टर्फ 2022 और इंडिया स्पोर्ट्स अवार्ड से रिलेटेड है। आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा ऑल 1, 2 एंड 3। आपसे करेक्ट पूछा था क्या होगा, तो करेक्ट हो जाएगा ऑल 1, 2 एंड 3। नेक्स्ट यहाँ पर आपका क्वेश्चन जो है, which word has been selected as Merriam Webster word of the year 2022। इनमें से कौन से शब्द को यहाँ पर चूज किया गया है 2022 का वर्ड? आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा?
बहुत अच्छे, मंजीत ने एकदम करेक्ट आंसर किया है, रियल किनोसो का आंसर करेक्ट है, निकिता का, श्रेया का, बहुत अच्छे। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर हो जाएगा इधर gas lighting. Gas lighting word क्या होता है कि जब आप किसी को किसी चीज को करने के लिए इन्फ्लुएंस करें या उसको बढ़ावा दें या उसको उसके दिमाग में वो चीज़ लाएं तो उसको गैस लाइटिंग कहा जाता है, जिसे Merriam Webster word of the year कहा गया। फिर अगर मैं आपसे पूछूं कोलिंस डिक्शनरी के according word of the year किसको बोला गया और कैम्ब्रिज के according word of the year किसको बोला गया, आंसर क्या होगा इधर? बहुत अच्छे, कोलिन डिक्शनरी ने किसको बोला? Perma crisis. Perma crisis means an extension to insecurity and instability, जबकि Cambridge word of the year कौन सा रहा है यहाँ पर? तो आंसर क्या हो जाएगा? होमर। बिल्कुल सही, होम रन से रिलेटेड वर्ड है ये, होमर जो बेसबॉल के गेम में होम रन जो होता है, हाईएस्ट स्कोर होता है, उससे रिलेटेड है। Next is here, which of the following point are correct with respect to the 2022 UNESCO Asia Pacific Award for Cultural Heritage Conservation? Answer क्या होगा यहाँ पर? आज बहुत कम लाइव काउंट है गाइज, ऐसे मजा नहीं आ रहा है बिल्कुल भी। 100 plus live count anyhow maintain चाहिए ही चाहिए, ठीक है। पहला कह रहा है 2022 एशिया पैसिफिक अवार्ड जो है कल्चरल हेरिटेज कंजर्वेशन के लिए, ये ऐसे थे 13 अवार्ड विनिंग प्रोजेक्ट्स को दिया गया from 6 different countries across Asia Pacific region. Is this right और रॉन्ग? क्या होगा इधर आंसर? भाई पहले ना तुम इसको लाइव काउंट को थोड़ा इंक्रीज करो, ऐसे बिल्कुल भी मजा नहीं आ रहा है। लाइव काउंट को थोड़ा इंक्रीज करिए, अभी इसको लाइक करिए और शेयर करिए अपने जितने भी दोस्त वगैरह हैं तुम्हारे, उनके साथ में शेयर करो फटाफट से, 2 मिनट के अंदर अंदर। मैं ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करना चाहती, लेकिन तुमको भी पता है कि कुछ रिक्वायरमेंट्स टीचर की भी होती है, है ना। तो आंसर यहाँ पर देखते हैं, इतने तुम लोग इसको करो, इसको थोड़ा बहुत पढ़ते हैं। तो यहाँ पर 13 अवार्ड विनिंग प्रोजेक्ट को दिया गया यूनेस्को के एशिया पैसिफिक अवार्ड, 6 अलग अलग कंट्रीज में from Asia Pacific region, this is right. Next यहाँ पर कह रहा है अवार्ड ऑफ एक्सीलेंस यहाँ पर दिया गया छत्रपति शिवाजी महाराज वास्तु संग्रहालय म्यूजियम को मुंबई महाराष्ट्र के अंदर, दिस इज ऑल्सो राइट। उसके अलावा अवार्ड ऑफ डिस्टिंक्शन कैटेगरी में जो स्टेपवेल्स ऑफ गोलकोंडा जो है हैदराबाद तेलंगाना के अंदर, इंडिया ने ये अवार्ड जीता डिस्टिंक्ट कैटेगरी में। आंसर क्या हो जाएगा ma'am? All A B and C, यहाँ पर सारी की सारी चीजें क्या हैं, करेक्ट हैं। Next is here which of the following project has won gold award under the category, ये हमने कल भी किया था क्लास के अंदर, है ना। तो यहाँ पर गोल्ड अवार्ड किसको मिला है? Excellence in government process re engineering for digital transformation of the national awards for e governance 2021 to 2022।
ठीक है, तो मैं आज क्लास जल्दी छोड़ दूंगी। आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर? आंसर हो जाएगा ऑडिट ऑनलाइन और ई ग्राम स्वराज जो है, इन दोनों को ही यहाँ पर क्या मिला है? गोल्ड अवार्ड मिला है excellence in government process re engineering for digital transformation के लिए दिया गया है। ये ट्वेंटी फिफ्थ नेशनल कॉन्फ्रेंस हो रही थी ई गवर्नेंस की 26 से लेकर 27 नवंबर को कटरा जम्मू कश्मीर के अंदर, जहां पर यह दिया गया। मीटी मिनिस्ट्री और आपका department of administrative reforms and public grievances जो है उसने ये अवार्ड दिया है। यहाँ पर ऐसे अठारह ई गवर्नेंस इनिशिएटिव जो है, चाहे वो सेंट्रल लेवल पर चल रहा हो, चाहे स्टेट लेवल पर, चाहे डिस्ट्रिक्ट लेवल पर, अकेडमिक और रिसर्च इंस्टीट्यूशंस के साथ साथ जितने भी पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग्स हैं उनको यहाँ पर ये अवार्ड दिया गया। याद रखना इसके अंदर नौ तो गोल्ड मेडल्स थे और नौ यहाँ पर सिल्वर अवार्ड दिए गए। नेक्स्ट है आपका name the organisation that has recently honoured with the seventeenth edition of BBVA foundation biodiversity conservation award. क्या होगा यहाँ पर answer? BBVA foundation biodiversity conservation award जो है इनमें से किसको दिया गया है, ऑनर किया गया है उसका सेवनटीन एडिशन के लिए? आंसर हो जाएगा यहाँ पर international snow leopard trust. International snow leopard trust जो है इसको यहाँ पर सेवनटीन्थ एडिशन दिया गया कंजर्वेशन अवार्ड्स के लिए। Global snow leopard ecosystem protection programme चलाया जा रहा था जीएसएलईपी वाला। स्नो लेपर्ड ट्रस्ट जो है ये एक Seattle based non profit organisation है जो इसका टेक्निकल और फाइनेंशियल पार्टनर इस जीएसएलपी प्रोग्राम का बनाया गया। नेक्स्ट है आपका एशियन रिच लिस्ट निकाला गया है यहाँ पर नवंबर 2022 में, जिसमें कहा गया कि जो यूके के प्राइम मिनिस्टर हैं, नाम क्या है उनका, ऋषि सुनक, और उनकी वाइफ अक्षता मूर्ति, इनको यहाँ पर कौन सा पोजीशन मिला है, जबकि इसको एट्थ कॉन्सिक्यूटिव टाइम के लिए टॉप किसने किया है? आंसर यहाँ पर क्या होगा? ठीक है, ऑप्शंस यहाँ पर आपके दिए हुए हैं, तो आपको पता होगा कि ऋषि सुनाक और उनकी वाइफ अक्षता मूर्ति जो है ये कौन सी पोजीशन पे है यहाँ पर, ये सेवनटीन्थ पोजीशन पर है। लेकिन अगर आपसे पूछेगा यहाँ पर एट्थ कॉन्सिक्यूटिव टाइम के लिए किसने इसको टॉप किया है, यानी कि आठवीं बार लगातार किसने टॉप किया है, आंसर क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा यहाँ पर C, Hinduja family. Next is here, who has recently received a guard of honour at the Les Invalides in Paris France. इनमें से किसको मिला है guard of honour Les Invalides in France, Paris France के अंदर किसको दिया गया? मनोज पांडे, राधा कृष्ण, हरि कुमार या फिर योगेश कुमार जोशी या फिर देवेंद्र प्रताप पांडे।
एम डॉट प्लीज स्पैम मत करिए, बाकी स्टूडेंट्स को प्रॉब्लम होता है, ठीक है। आंसर क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा यहाँ पर मनोज पांडे, जो कि हमारे चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ है, उनको यहाँ पर क्या दिया गया है? उनको दिया गया है यहाँ पर ये Les Invalides in Paris France के अंदर गार्ड ऑफ ऑनर इनको दिया गया है। याद रखना जो आपके आर्मी चीफ मनोज पांडे हैं ये हमारे ट्वेंटी नाइन्थ और करंट चीफ हैं किसके? आर्मी स्टाफ के। इनको परम विशिष्ट सेवा मेडल मिल चुका है, अति विशिष्ट सेवा मेडल मिल चुका है और इसके अलावा विशिष्ट सेवा मेडल भी इन्हीं को मिला है। Next is here who will be honored at the 73rd Berlin International Film Festival with a homage and Golden Bear for lifetime achievement in February 2023 in Berlin, Germany. तो आंसर यहाँ पर क्या होगा? मेरा अब सच में मतलब जिस दिन लाइव काउंट कम रहता है ना उस दिन बिल्कुल ना मन ही नहीं लगता है। ओके, तो क्या होगा इधर आंसर? बहुत अच्छे, जितने भी लोग यहाँ पर डी आंसर कर रहे हैं एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा इधर। स्टीवन स्पीलबर्ग जो है यहाँ पर इनको क्या दिया गया है? होमेज दिया गया है, प्लस गोल्डन बेयर जो है ये दिया गया है लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड के तहत फरवरी 2023 में बर्लिन जर्मनी के अंदर और seventy third Berlin International Film Festival के अंदर इनको ऑनर किया गया है। Next is here who has recently conferred with doctor Kalam Seva Puraskar, जो अभी इन्होंने जो सोसाइटी है उसको लगातार यहाँ पर सेवाएं देने के लिए जो इन्होंने काम किया है, इनमें से किसको दिया गया है? रवि कुमार सागर, तिलक मेहता, रितेश अग्रवाल या फिर फरहाद एसिड वाला। अब मैं यहाँ पर तुम्हारे लिए कुछ एक बोनस क्वेश्चंस जो हैं वो चलाने वाली हूँ, ठीक है। बोनस क्वेश्चन में से सबसे पहला क्वेश्चन है कि यहाँ पर जो आपका यूएन सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स का चेंज मेकर अवार्ड किसको दिया गया? आंसर करिए फटाफट से, क्या होगा? क्लास ब्लर दिख रहा है दिनेश, हो सकता है कि ये ना यहाँ पर कई बार होता है कि आ, अपने आप ही ये आपके डेटा को सेव करने के लिए कम उस पर चला जाता है, तो इसको थोड़ा सा इंक्रीज कर लीजिए। अच्छा, कल प्री का एग्जाम है, ऑल राइट ऑल राइट। अच्छा, किस किस का एग्जाम है कल प्री का?
किस किस का एग्जाम है कल प्री का, वो चैट बॉक्स में लिखिए फटाफट से। SBI PO का प्री कल कौन कौन दे के आ रहे हैं? बिल्कुल सही, यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा? सृष्टि बख्शी। फिर अगर मैं आपसे यहाँ पर पूछूं एक और क्वेश्चन कि किसको यहाँ पर मिला है अवार्ड 53 आवर्स चैलेंज जो चलाया गया था क्रिएटिव माइंड 75 क्रिएटिव माइंड्स के तहत, तो आंसर करिए क्या होगा? कौन सी शॉर्ट फिल्म को मिला 53 आवर्स चैलेंज के अंदर टॉप प्राइज, और कौन सी शॉर्ट फिल्म का नाम क्या था? डियर डायरी। ठीक है, दिनेश ने लिखा है डायरी डियर, <laughs> कोई दिक्कत नहीं है। कौन सी टीम जीती? पर्पल टीम यहाँ पर जीती। ठीक है, फिर अगर मैं आपसे यहाँ पर पूछूं कि किसको मिला है फ्रांस का शेवलियर, शेवलियर के आगे का मैं भूल गई हूँ, chevalier there something like order of the merit legion of the honour, जो आपका लीजियन ऑनर है, chevalier legion of the honour award जो है फ्रांस का, किसको मिला है? ठीक है, आंसर क्या हो जाएगा? इंडियन प्रोमिनेंट इंडियन साइंटिस्ट है जिनको मिला है। तो फ्रांस के ना दो अवार्ड मिले हैं, यानी कि टॉप सिविलियन अवार्ड जो फ्रांस का इस बार दिया गया है वो किसको दिया गया है? वो दिया गया है आपकी सुआती पीरामल को। किसको दिया गया है? सुआती पीरामल को। लेकिन एक और यहाँ पर फ्रांस का जो सेकंड टॉप सिविलियन अवार्ड जो है वो किसको मिला है यहाँ पर? Order of the merit award किसको दिया गया है? तो order of the merit award जो है ये दिया गया है अरुणा साईराम को। अरुणा साईराम से मुझे याद आया अरुणा मिलर के बारे में। अरुणा मिलर जो है ये यूएस के कौन से स्टेट की लेफ्टिनेंट गवर्नर बनी है? आंसर क्या होगा यहाँ पर? एकदम सही, बहुत अच्छे। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर? करेक्ट आंसर हो जाएगा मैरीलैंड। मैरीलैंड यूएस के उधर ये लेफ्टिनेंट गवर्नर चूज की गई। अब यहाँ पर क्वेश्चन जो हमसे पूछा था अब्दुल कलाम सेवा पुरस्कार किसको मिला है, आंसर क्या हो जाएगा? रवि कुमार सागर को दिया गया है। Next is there name the personality who has recently received the French national order the insignia of chevalier de ordre national du merit. Answer यहाँ पर क्या होगा? मतलब ये क्या है, फ्रांस का यहाँ पर नेशनल ऑर्डर दिया जाता है chevalier de ordre national du merit. तो आपको नेशनल मेरिट से इसको याद रखना है। किसको मिला है ये नेशनल मेरिट अवार्ड, आंसर क्या होगा? आशीष शुक्ला, सुमित आनंद, पायल एस कंवर या फिर अरुण कुमार राय। अब कई लोगों को लगता होगा कि एम डॉट जो है ना ये ये मैम का ही कोई नुमाइंदा है। Actually I even don't know कि हु इज़ एम डॉट, और ये आई थिंक Oliveboard वालों को भी नहीं पता है शायद कि हु इज़ एम डॉट। लेकिन एम डॉट जो है वो सुपर इलीट भी पिच कर रहा है, वो मेरी क्लासेस भी पिच करता है, और उसके अलावा क्या क्या करता है मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन मैं आप लोगों को क्लियर कर दूं कि मेरा कोई हाथ नहीं है इसमें, बिल्कुल भी नहीं है। और मुझे जहाँ तक लगता है Oliveboard का भी इसमें कोई हाथ नहीं है, उनको भी नहीं पता। एक दिन मुझसे पूछ रहे थे कि मैम कौन है <laughs> ये स्टूडेंट, कौन है ये बहुत ज़्यादा स्पैम कर रहा है। मैंने कहा भाई मुझे भी नहीं पता है कौन है। सस्पेंस थ्रिलर नहीं है, सस्पेंस किलर लग रहा है, वो सीरियल किलर नहीं है तो वो वाली वाइब लग रही है मेरे को। तो यहाँ आंसर क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा पायल एस कंवर जो है ये डायरेक्टर डीजी है of Indo French chamber of commerce की, जिनको यहाँ पर क्या मिला है, फ्रेंच नेशनल ऑर्डर दिया गया है नेशनल दू मेरिट नाम से। तो आपको याद रखना है जब भी फ्रेंच नेशनल ऑर्डर होगा तो पायल एस कंवर को मिला है। Next is there, name the personality from India who has received the UNEP 2022 Champions of the Earth Award in the Entrepreneurial Vision category in November 2022. इनमें से किस पर्सनालिटी को फ्रॉम इंडिया दिया गया है UNEP Champions of the Earth Award? Answer यहाँ पर क्या हो जाएगा? बहुत अच्छे, एकदम सही है, करेक्ट आंसर हो जाएगा मैम पूर्णिमा देवी बर्मन जो है इनको क्या दिया गया है यहाँ पर UNEP champions of the earth award दिया गया है एंटरप्रेन्योरियल विजन में। लेकिन हमारी जो सर्च है वो यहीं पर एंड नहीं होती है, क्योंकि इसके अलावा तीन चार कैटेगरी और में दिया जाता है आपका UNEP champions of the earth award. लेकिन अभी पहले ये बताओ मुझे यूएनईपी जो है इसका एस्टैब्लिशमेंट कब हुआ था और इसके हेडक्वार्टर जो है ये कहाँ पर पड़ते हैं? आंसर इधर क्या होगा? फटाफट से सभी लोग चैट बॉक्स के अंदर आंसर करिए। एम डॉट के चैट्स दिखने नहीं चाहिए मुझे, इतना तुम लोगों की तरफ से आंसर आना चाहिए। तो इस बार ये इसलिए भी इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि जो इंडिया की पूर्णिमा देवी बर्मन जो है, पूर्णिमा देवी बर्मन जो है, इनको किस में मिला है? एंटरप्रेन्योरियल विजन कैटेगरी के अंदर इनको दिया गया। उसके अलावा किस किस को दिया गया है? जैसे कि आपका एक है यहाँ पर अर्सेन सीएल फ्रॉम लेबनान है, एक है आपके यहाँ पर कॉन्स्टेंटिनो फ्रॉम टीनो, औका फ्रॉम पीरू, ठीक है। ये वो अवार्डीज हैं जिनको यहाँ पर ये अवार्ड जो है पहले वो दिया जा चुका है। तो इस टाइप से आपको याद रखना है। और champions of the earth award जो है ये यूएनईपी ने 2005 से देना शुरू किया है, लेकिन इसका खुद का एस्टेब्लिशमेंट हुआ था 5 जून 1972 को। उसके अलावा इसके हेडक्वार्टर है नैरोबी कीनिया के अंदर। और ये 5 जून जब इसका एस्टेब्लिशमेंट हुआ तो उसी दिन को, को हम क्या मनाते हैं, एनवायरनमेंट डे भी मनाते हैं। उसी दिन को हम क्या मनाते हैं, पर्यावरण दिवस जो है वो भी हम यहाँ पर मनाते हैं। Next is there name the book that has recently won the JCB prize for literature. Answer क्या होगा? अब इससे मुझे काफ़ी सारी चीज़ें याद आ रही हैं। लिटरेचर जो है, लिटरेचर के अंदर सबसे बड़ा लिटरेचर का ऑस्कर्स एक तरीके से माना जाता है मैन बुकर प्राइज। इस बार का मैन बुकर प्राइज किसको मिला और कौन से नोवेल के लिए मिला? आंसर क्या होगा? बहुत अच्छे। जेसीबी प्राइज फॉर लिटरेचर किसको दिया गया? द पैराडाइज ऑफ फूड के लिए दिया गया। और इसके ऑथर कौन है? खालिद जावेद जो हैं, उन्होंने इसको ओरिजिनली उर्दू लैंग्वेज के अंदर लिखा था, द पैराडाइज ऑफ फूड को नेमत खाना के नाम से 2014 में लिखा था। जगरनॉट बुक्स ने इसको पब्लिश किया था। खालिद जावेद जो हैं ये उर्दू राइटर हैं, लेकिन इसका इंग्लिश में ट्रांसलेशन किसने किया? वरुण फरूकी ने किया। इसको उर्दू से इंग्लिश में लिखा और इनको पांचवा जीसीबी प्राइज जो है, जेसीबी प्राइज लिटरेचर के लिए 2022 के लिए मिला गया। तो याद रखना पैराडाइज ऑफ फूड जो है इसका फोर्थ ट्रांसलेशन है इंग्लिश के अंदर, और इसका पहला जो सबसे पहला जो रचना थी वो उर्दू के अंदर थी, ये जिसने ये अवार्ड यहाँ पर जीता है। पहली बार किसी उर्दू की रचना ने ये अवार्ड जीता है। नेक्स्ट यहाँ पर मैन बुकर प्राइज इस बार किसको मिला? Okay, some are writing here रेत की समाधि। रेत की समाधि के अलावा अभी किसको मिला है यहाँ पर? स्नेहन करुणा तिलिका को मिला है, है ना, करुणा तिलिका को मिला है। कहाँ से हैं ये? श्रीलंका से हैं। तो श्रीलंका से त्रिलिका याद रख लेंगे, करण तिलिका याद रख लेंगे। श्रीलंका से ये याद रख लिया। और कौन सी बुक के लिए? The seven moons of Almeida. इससे पहले किसको मिला था ये मैन बुकर प्राइज? इससे पहले ये मैन बुकर प्राइज जो है ये दिया गया भारत की गीतांजलि श्री को।
गीतांजलि श्री ने हिंदी के अंदर एक किताब लिखी थी, नाम था उसका रेत की समाधि। लेकिन जो मैन बुकर प्राइज है उसके लिए ये रिक्वायरमेंट है कि वो एक तो बुक इंग्लिश में लिखी होनी चाहिए और दूसरा यूके के अंदर पब्लिश होनी चाहिए, यूके के लोगों ने पढ़ा हो, पब्लिश हुई हो। तो उसके लिए यहाँ पर इसका इंग्लिश ट्रांसलेशन किसने किया रेत की समाधि का? तो इंग्लिश ट्रांसलेशन किया यहाँ पर डेजी रॉकवेल ने। और ये किताब पहली ऐसी किताब बनी जो ओरिजिनली किसी इंडियन लैंग्वेज में लिखी गई थी, फिर इसको इंग्लिश में ट्रांसलेट किया गया और ये जीती। ठीक है, तो ये इसने एक इतिहास रखा था कि पहली बार ऐसा हुआ कि हिंदी में लिखी हुई कोई किताब जो है वो क्या जीत के लाई है, मैन बुकर प्राइज जीत के लाई है। लेकिन अगर आपसे पूछेगा first Indian to win Man Booker Prize, तो आंसर क्या होगा? ठीक है, तो आंसर क्या हो जाएगा? तो आंसर हो जाएगा यहाँ पर अरुंधति रॉय। फिर आप कहेंगे कि मैम वो इंडियन है तो उन्होंने इंडियन लैंग्वेज में नहीं लिखा, नहीं, उन्होंने बुक जो थी वो इंग्लिश में ही लिखी थी। 1997 में नाम था उसका गॉड ऑफ स्मॉल थिंग्स, इस बुक का नाम था गॉड ऑफ स्मॉल थिंग्स, ये इंग्लिश में ही लिखी थी इन्होंने और 1997 में इनको मिला था मैन बुकर प्राइज इसके लिए। वो अलग बात है कि इसके ऊपर काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर चर्चाओं में रही थी, कंट्रोवर्सी भी रही थी कि गलत दिया है, नहीं देना चाहिए था, ये वो वगैरह वगैरह। नेक्स्ट है यहाँ पर who has recently honoured with the life time achievement award by the Federation of Indian Chambers of Commerce and Industry, तो आंसर यहाँ पर क्या होगा? जितने भी लोग क्लास के अंदर प्रेजेंट है अभी, प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड शेयर कर दीजिए सभी के सभी, एंड चैनल को सब्सक्राइब कर देना। डेली मेरी क्लास 12 बजे होती है। एफसीआई के लिए अगर आपको क्लास ज्वाइन करना है तो एफसीआई की क्लास होती है सुबह 11 बजे, डेली क्लास कंटिन्यू रहने वाली है सुबह 11 बजे, तो सभी लोग टाइम से ज़रूर ज्वाइन करें, 11 बजे भी और 12 बजे भी। अब यहाँ पर क्या है कि वो आधे घंटे की क्लास होती है एफसीआई की, तो आपको फिर आधा घंटा जो है वो ब्रेक भी मिल जाएगा ताकि आप इस क्लास को 12 बजे यहाँ पर ज्वाइन कर सको। अच्छा, आप में से कितने लोग ऐसे हैं जो यहाँ पर एफसीआई का एग्जाम भी दे रहे हैं? How many of you are giving FCI exam? Ma'am please upload hand written class PDF in Telegram. बिल्कुल बिल्कुल हैंड रिटन डाल दूंगी मैं, टेंशन मत लीजिए।
ओके, तो काफ़ी लोग हैं यहाँ पर जो एफसीआई के लिए कर रहे हैं। एम डॉट प्लीज़ थोड़ा शांति रखो इधर। आंसर क्या होगा इधर? अच्छा, इसके अलावा अगर मैं आपसे पूछूं कि किसको मिला है fifty second life time achievement award या फिर फिफ्टी सेकेंड किसको मिला है Dada Saheb Phalke award? This is good question. Dada Saheb Phalke award किसको दिया गया? फिर अगर मैं आपसे पूछूं नेशनल अवार्ड्स जो दिए गए उसके अंदर बेस्ट फीचर फिल्म कौन सी थी? बेस्ट फीचर फिल्म कौन सी थी? आंसर क्या होगा इधर? तो याद रखना फिफ्टी सेकेंड दादा साहेब फाल्के अवार्ड किसको मिला है? आशा पारेख को मिला है। किसको मिला है? आशा पारेख को। बेस्ट फीचर फिल्म अवार्ड किसको दिया गया है? तो याद रखना ये मिला है आपकी मूवी सूर्या को। फिर एक और क्वेश्चन यहाँ पर, क्वेश्चन क्या है आप लोगों के लिए? क्वेश्चन ये है कि लता मंगेशकर, लता मंगेशकर अवार्ड दिए गए म्यूजिक के अंदर, मंगेशकर अवार्ड दिए गए म्यूजिक के अंदर और तीन सालों के लिए दिए गए, 2019, 2020 और 2021। सबसे पहले बताओ 2019 में किसको दिया गया? अरे यार मैंने सूर्या लिख दिया, Soorarai Pottru, sorry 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 sorry, Soorarai Pottru best actor मिला है सूर्या को। पागल हो चुकी हूँ मैं। एम डॉट का असर सब जगह है। सूर्या और अजय देवगन दोनों को मिला है बेस्ट एक्टर अवार्ड, जबकि बेस्ट एक्ट्रेस पूछेंगे तो सूराराई पोत्रू के लिए जो अपर्णा बाला, बाल मुरली हैं उनको मिला है, अपर्णा बाल मुरली कृष्णन। ठीक है, याद रखना। अब यहाँ पर 2019 के लिए किसको मिला? शैलेंद्र सिंह को मिला लता मंगेशकर अवार्ड। ठीक है, फिर 2020 में किसको मिला? तो आंसर हो जाएगा आनंद मिलिंद को। ठीक है, और 2021 में किसको मिला? तो आंसर क्या हो जाएगा? कुमार सानू को। ठीक है, ओके, इस बार बहुत बढ़िया, बहुत बड़ा, बहुत जबरदस्त क्वेश्चन है इस बार का। जो राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड होते थे, सबको पता है कि वो ध्यानचंद अवार्ड बन चुके हैं। मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड, ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड इस बार किसको मिला? जो भारत के अंदर टॉप लेवल सबसे ऊपर का स्पोर्ट्स अवार्ड जो है वो माना जाता है। तो आंसर यहां पर क्या होगा?
बहुत अच्छे, एकदम सही, शरद कमल को, अचांता शरद कमल को मिला है। मुझे ये बताओ कौन से स्पोर्ट्स प्लेयर हैं शरद कमल जिनको ये दिया गया है? तो मैं आपके बहुत सारे अवार्ड्स रिवाइज करा रही हूँ आज, बहुत सारे अवार्ड्स रिवाइज हो रहे हैं। शरद कमल क्या हैं? ये टेबल टेनिस प्लेयर हैं, ठीक है, याद रहेगा आपको। यहाँ पर क्वेश्चन था कि किनको मिला है यहाँ पर life time achievement award through FICCI, तो आंसर क्या हो जाएगा? राजेंद्र सिंह पवार को दिया गया है। फिक्की का एट्थ यहाँ पर higher education excellence award ceremony चल रहा था 17 November 2022 को इनको दिया गया। IT sector के अंदर जो भी इनका परफॉर्मेंस था, याद रखना राजेंद्र सिंह पवार जो हैं इनको इंडिया का थर्ड हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड जो कि है पद्म भूषण, ये भी मिल चुका है ट्रेड एंड इंडस्ट्री 2011 के लिए। एक चीज और मुझे याद आ रही है, ये मैं पूछ के रहूंगी कि उत्तराखंड गौरव अवार्ड दिए गए, उत्तराखंड गौरव सम्मान जो था वो यहाँ पर 5 लोगों को दिया गया। आपको बताना है कि 2 लोग ऐसे जिनको जीते जी ये मिल गया है और 3 लोगों को मरणोपरांत मिला। पहला बंदा कौन है? नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर है, ये तुम्हारा हिंट है, आंसर करो क्या होगा। बहुत अच्छे, अजीत डोभाल, 5 लोगों को दिया गया ये। दूसरा बंदा central board for film certification का चेयरपर्सन, क्या नाम होगा? नाम हो जाएगा प्रसून जोशी, प्रसून जोशी। तीसरा बंदा वो कौन है? वो अब मरणोपरांत पे चलते हैं, वो आपके फर्स्ट सीडीएस यानी कि चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ थे। आंसर क्या हो जाएगा? जनरल बिपिन रावत। बाकी दो बंदे, एक लिरिसिस्ट और राइटर पोइट है और एक राइटर एंड पोइट है, एक लिरिसिस्ट एंड पोइट है और एक राइटर एंड पोइट है। एक का नाम क्या है यहाँ पर? एक का नाम क्या है यहाँ पर, कोई बता सकता है मुझे? हाँ, गिरीश तिवारी, जिसको गिरदा भी कहते हैं। और दूसरा कौन सा है? दूसरा है Viren Dangwal. Viren Dangwal is a poet and Girish Tiwari is a lyricist. Next है यहाँ पर आपका, according to the S and P global corporate sustainability assessment 2022, इनमें से किसको यहाँ पर थर्ड रैंक किया गया globally in the metal and mining sector and retain first position in Asia Pacific for the fourth consecutive year? Answer यहाँ पर क्या होगा?
बहुत अच्छे, करेक्ट आंसर हो जाएगा मैम हिंदुस्तान जिंक लिमिटेड जो है, हिंदुस्तान जिंक लिमिटेड के अंदर भारतीय सरकार अपने कितने स्टेक्स बेचने का सोच रही थी या सोच रही है इस साल के अंदर? आंसर क्या होगा? हिंदुस्तान जिंक लिमिटेड जो कि आपका उदयपुर राजस्थान की ये फर्म है, इसको यहाँ पर टॉप थ्री सस्टेनेबल कंपनीज बोला गया पूरे विश्व के अंदर मेटल एंड माइनिंग सेक्टर के अंदर। और ये यहाँ पर रैंकिंग दिया है एस एन पी यानी कि Standard and Poor global corporate sustainability assessment report आया था 2022 का, इसको थर्ड यहाँ पर बोला गया और फर्स्ट पोजीशन दिया गया एशिया पैसिफिक रीजन के अंदर फोर्थ कॉन्जिक्यूटिव ईयर। बहुत अच्छे, 29.58% स्टेक्स जो है ये डिसइन्वेस्टमेंट के तौर पर सरकार बेचना चाहती है। दूसरी चीज, अब मेरे को एक चीज और याद आ गई, अवार्ड से रिलेटेड है वो चीज, वो क्या है कि आपका अभी केरल जो है उसने यहाँ पर पद्म अवार्ड्स की तर्ज पर अवार्ड्स चलाए हैं, सिविलियन अवार्ड्स चलाए हैं। अब ये रखा गया तीन कैटेगरीज में, सबसे ऊपर केरला ज्योति अवार्ड, सेकंड नंबर पर केरला प्रभा अवार्ड और थर्ड नंबर पर केरला श्री अवार्ड। ठीक है, केरला ज्योति कितने लोगों को मिला? एक को मिला। नाम क्या है उसका? वीटी कुछ करके है, हम्म, M T Vasudevan Nair, M T Vasudevan Nair. अब तुम लोग देख लो, तुमको मैं कितना कराती हूँ और उसके बाद तुम याद कितना सा रखते हो। फिर आता है यहाँ पर केरला प्रभा अवार्ड कितने लोगों को दिया गया? चार लोगों को दिया गया या छह लोगों को दिया गया? केरला प्रभा अवार्ड के अंदर एक एक्टर थे, उनका नाम बता दो, काफी मलयालम फेमस एक्टर हैं, क्या नाम है उनका? ममूटी, एकदम सही, ममूटी को दिया गया इधर। दूसरे एक यहाँ पर दिल्ली बेस्ड प्ले राइटर हैं, क्या नाम है उनका? ओम चेरी, उनको दिया गया। मलयालम बेस्ड मलयालम राइटर हैं, दिल्ली बेस्ड प्ले राइटर हैं, उनको दिया गया। एम मेनन को दिया गया, बिल्कुल सही है। हाँ, ओम चेरी एन एन पिल्लई इनका पूरा नाम है। ठीक है, फिर अगर आपसे पूछूं केरला श्री अवार्ड जो है ये कितने लोगों को दिया गया? फर्स्ट टाइम लाइव वाले वेलकम गाइस. डेली यहाँ पर हम लोग यही करते हैं, बैठ के मत्था पच्ची करते हैं, पुराने उनको खोदते हैं, नए वाले करते हैं, पुराने में दिमाग खपाते हैं। फिर मैं उनको बताती हूँ कि बेटा अब क्या करना है, यहाँ पर आप फंस रहे हो तो अब क्या करो, अभी की अभी क्लास के जस्ट बाद ये एज अ होमवर्क दे रही हूँ कि आपको केरला प्रभा और केरला श्री अवार्ड्स देखने हैं। केरला ज्योति में भी फंसे हुए हैं कुछ लोग, जबकि वो तो एक ही नाम था, है ना।
हाँ, यहाँ सर फोड़ते हैं और एम डॉट की बातें सुनने कई लोग तो यहाँ पर सीरियसली फैन बेस ही एम डॉट का है, एम डॉट की बातें सुनने आते हैं कई लोग। हो सकता है शायद मैं भी सुनने आती हूँ एम डॉट की बातें इधर। इसके अलावा मेरा कंप्लीट जीए कोर्स है एसबीआई एग्जाम के लिए, ये आप अवेल कर सकते हैं। SHEETAL कोड पर आपको इस पर मैक्सिमम डिस्काउंट जो है वो मिल जाएगा and I think near about ये आपका एट ट्वेंटी फोर रुपीज़ का पड़ेगा। तो फटाफट से इसको ज्वाइन करें। SBI clerk mains के लिए ये बहुत ही इंपॉर्टेंट बैच है आपका, जिसमें मैं सारे बैंकिंग फाइनेंशियल अवेयरनेस के जितने भी टॉपिक्स है वो करा रही हूँ, प्लस सारा current affairs आपका कंप्लीट होने वाला है। प्लस यहाँ पर एक नई चीज़ शुरू कर रही हूँ, current affairs based banking concept, तो उसको भी हम यहाँ पर करेंगे। इसके अलावा F C I A G three crash course आप लोगों के लिए अवेलेबल है, तो जो भी इसको परचेज करना चाहता है, ये पंद्रह दिन का एक crash course fast track preparation plan है जो हम टीचर्स ने बनाया ताकि जल्दी से जल्दी आपके रिवीजन हो सके और ज़्यादा से ज़्यादा आपको क्वेश्चंस की हम प्रैक्टिस करा सके। तो चार सौ से पाँच सौ एम सी क्यूज़ का यहाँ पर प्रैक्टिस होने वाला है आपका। मैं खुद आपके लिए ये एम सी क्यूज़ फ्रेम करके लेके आ रही हूँ, तो SHEETAL कोड का यूज़ करें और यहाँ पर भी आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाएगा। OLIVEBOARD की ऐप पर जाकर चेक कर लेना, ठीक है। अरे वो देखो कुछ लोग होते हैं अटेंशन सीकर, दे दिया करो थोड़ी सी अटेंशन, क्या हो गया मांग ली तो। लेकिन ये बात सच है कि आज तक किसी को नहीं पता लग पा रहा OLIVEBOARD और SHEETAL मैम दोनों का सर चकरा रहा है कि ये बंदा है कौन, कौन है ये सीक्रेट जो OLIVEBOARD को भी इतना ही चाहता है और SHEETAL मैम के लिए भी उतना ही फेवर में है। कुछ तो बात है। छह महीने के लिए आपको मिलेगा टू सिक्स टू फोर में SHEETAL कोड यूज करने पर बैंकिंग सुपर एलीट के अंदर ये सारे कोर्सेज प्लस दो हज़ार से ज़्यादा मॉक टेस्ट आपको मिलते हैं। तो अगर आप एक या दो से ज़्यादा एग्जाम आप करते हैं, जैसे एफ सी आई और एस बी आई पी ओ भी करना चाहते हैं, एफ सी आई भी कर रहे हैं, एस बी आई क्लर्क भी करना चाहते हैं, तो अलग अलग लेने के बजाय सिर्फ सुपर एलीट ले लो। छः महीने के लिए जितने नए कोर्सेज आएंगे, जो पुराने कोर्सेज हैं सब तुमको मिल जाएंगे। अब कह रहा है which word has been selected as Cambridge dictionary word of the year. Answer क्या हो जाएगा? क्विट, क्विटिंग, होमर, वर्डल या फिर परमा क्राइसिस। अब देखना बहुत सारे लोग कंफ्यूज होने वाले हैं, क्यों? क्योंकि इसमें दो वर्ड ऐसे जो हैं वो इस बार कैम्ब्रिज डिक्शनरी और कोलिन डिक्शनरी ने दिए थे। अच्छा, कैम्ब्रिज वाला होगा तो क्या होगा? कैम्ब्रिज वाले कहते हैं कि कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी में जाना है तो कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी में जाओगे आपको आपके होम जैसा दिखेगा, ठीक है। तो ये हो गया कैम्ब्रिज डिक्शनरी या Cambridge dictionary word of the year is Homer, baseball से रिलेटेड है। परमा क्राइसिस जिसका मतलब होता है एक्सटेंडेड वर्जन ऑफ, यानी कि कुछ समय और आपके लिए क्या चलेगा यहाँ पर, इनसिक्योरिटी रहेगी और इंस्टेबिलिटी रहेगी, करेक्ट है। परमा क्राइसिस दिया कोलिन ने, ठीक है। तो कोलिन जो होता है साफ करने वाला, वो कहता है कि अभी कुछ टाइम तक और आपके जो जर्म्स वगैरह हैं उसका क्राइसिस चलेगा, उसके बाद में थोड़ा ज़्यादा कोलिन से साफ करोगे तो साफ हो भी जाएगा शायद। नेक्स्ट है यहाँ पर name the bank that has recently received a national award from the pension fund regulatory and development authority from Atal pension Yojana enrolment. Answer यहाँ पर क्या होगा?
बिल्कुल सही, करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पर कर्नाटक विकास ग्रामीण बैंक जो है, कहाँ पर है कर्नाटक ग्र-, अ, विकास ग्रामीण बैंक का हेडक्वार्टर? तो आंसर क्या होगा? क्या बात है, मतलब धुएं उठा दिए हैं बच्चों ने यहाँ। बिल्कुल सही, धारवाड़ कर्नाटका में इसका हेडक्वार्टर पड़ता है, ठीक है, धारवाड़ कर्नाटका में इसका हेडक्वार्टर पड़ता है और इसने सबसे ज़्यादा हाईएस्ट है साउथ इंडिया के अंदर, this is the highest in South India, ठीक है। और अगर आपसे पूछेगा वैसे ओवरऑल इंडिया के अंदर सबसे ज़्यादा एनरोलमेंट कौन से बैंक के हैं? एसबीआई के हैं। कौन से स्टेट के हैं? आंसर क्या हो जाएगा? तो आंसर हो जाएगा मैम यूपी के अंदर सबसे ज़्यादा है, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पर क्वेश्चन जो है, पहले ये याद रख लेना, अभी तक ये टोटल 3,34,000 अकाउंट खुलवा चुका है अ, अटल पेंशन योजना के। अटल पेंशन योजना कब शुरू हुआ था? 9 मई 2015 को शुरू हुआ था। तो इन 7 सालों में इसने ऑलमोस्ट तीन लाख, अ, पैंतीस हज़ार अकाउंट खुलवा चुका है ये। और 2022 से 2023 के अंदर इसको टारगेट दिया गया था भाई 50,320 अकाउंट खुलवाने हैं तुझे। इसने बंदे पकड़ पकड़ के 69,132 अकाउंट्स यहाँ पर खुलवा लिए और अभी तो बच रहा है, मार्च तक का टाइम बचा हुआ है। तो ये तो भैया मेरे को लगता है कि ये तो डबल कर जाएगा आंकड़ा, डबल नहीं करेगा तो 80-90 तो कहीं नहीं गया है ना, बड़े आराम से बड़े प्यार से। इसके अलावा अगर आपसे यहाँ पर पूछता है क्वेश्चन, क्या पूछता है मैं खुद ही भूल गई। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देखते हैं। In November 2022 Abhyudaya from Unchahar Uttar Pradesh has won the gold award in 47। अब ये तुम्हें होमवर्क दे दूं, मैं होमवर्क दे दूं। अभ्युदया ये क्वालिटी कंट्रोल टीम कौन सी ऑर्गेनाइजेशन की है, ये हो जाता है तुम्हारा होमवर्क। लेकिन अभी कहीं जाना नहीं है क्योंकि रिवीजन सेशन बाकी है। एक बार क्विक रिवीजन हम फटाफट से करेंगे, ठीक है। लेकिन पहले बोल देती हूँ ये होमवर्क है, आफ्टर द क्लास देना है। टॉप 10 का लीडर बोर्ड दिखाऊंगी मैं और, अ, 20 से 30 बच्चों का मुझे एनी हाउ आंसर चाहिए, तभी ये हो पाएगा पॉसिबल। और क्लास के पीडीएफ के लिए ज्वाइन करना ऑन SHEETAL SHARMA 01, ठीक है। तो अभी फटाफट से एक बार रिवीजन कर लेते हैं। हाँ हाँ करेंगे, बिल्कुल करेंगे, क्यों नहीं करेंगे, जब मैंने तुम लोगों को बोल रखा है रिवीजन चलेगा तो चलेगा। पहला क्वेश्चन आ गया as per the Forbes India 100 list 2022। अब फटाफट से बताइए यहाँ पर किसने इसको टॉप किया है विद 150 बिलियन यूएस डॉलर नेटवर्थ के साथ में। आंसर क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा इधर मैम गौतम अडानी ने टॉप किया है। रिचेस्ट इंडियन वुमेन कौन बनी है गाइज, ये बताओ फटाफट से। रिचेस्ट इंडियन वुमेन कौन बनी? आंसर हो जाएगा मैम सावित्री जिंदल। कितना बिलियन? 16.9 बिलियन यूएस डॉलर के साथ में Savitri Jindal richest Indian women. Next यहाँ पर देखते हैं आपके, आ, कह रहा है इनमें से करेक्ट कौन सा है, तो हमको पता है ये सारी की सारी चीजें करेक्ट है। यहाँ पर अवनी लखेरा जो है ये क्या बनी है यहाँ पर? Para sports person of the year बनी है।
सरकार तलवार जो है उसको लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड मिला। और बेस्ट स्कूल प्रमोटिंग स्पोर्ट्स कौन सा बना? मानव रचना एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन। नेक्स्ट यहाँ पर आपका कौन से वर्ड को यहाँ पर सिलेक्ट किया गया है as Cambridge word of the year? Gas lighting मैं पूछ ही नहीं रही हूँ, ठीक है। और होमर जो है ये किससे रिलेटेड है, कौन से स्पोर्ट से रिलेटेड है होमर? आंसर क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा मैम बेसबॉल, होम रन से रिलेटेड ये होमर वर्ड निकाला गया है। नेक्स्ट is year 2022 UNESCO Asia Pacific award cultural heritage conservation के लिए हुए। आपसे क्वेश्चन मेरा ये है कि यहाँ पर कौन से स्टेट का जो स्टेप वेल्स ऑफ गोलकोंडा है उसको डिस्टिंक्शन कैटेगरी में अवार्ड मिला? आंसर क्या हो जाएगा इधर? आंसर हो जाएगा ma'am step wells of Golconda Hyderabad Telangana में पड़ता है। नेक्स्ट is here, इनमें से किस प्रोजेक्ट को यहाँ पर गोल्ड अवार्ड मिला excellence in government process reengineering for digital transformation? Answer हो जाएगा ऑडिट ऑनलाइन ई ग्राम स्वराज, जिसको आप ई पंचायत प्रोग्रेस प्रोजेक्ट भी कह सकते हैं। तो ये क्या है? ई पंचायत मिशन मोड प्रोजेक्ट, जिसके अंतर्गत दो आते हैं, एक ई ग्राम स्वराज और एक है ऑडिट ऑनलाइन। नेक्स्ट है आपका seventeenth edition of BBVA foundation biodiversity conservation. यहाँ पर ये कौन सा ट्रस्ट है? आंसर क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा ma'am this is international snow leopard trust, जिसको यहाँ पर ऑनर किया गया है इस सेवनटीन्थ एडिशन के अंदर। नेक्स्ट है यहाँ पर एशियन रिचेस्ट लिस्ट के अंदर यूके के जो पीएम है ऋषि सुनक, इनको सेवनटीन्थ रैंक मिला। और यहाँ पर टॉप किया किसने? हिंदुजा फैमिली ने लगातार आठवीं बार। बट क्वेश्चन ये है कि यूके के पीएम बने ऋषि सुनक कौन से नंबर के पीएम बने? आंसर क्या हो जाएगा? Fifty seventh. Next is here who has recently received a guard of honour, guard of honour at the Les Invalides in Paris France. क्या आंसर होगा यहाँ पर? जितने भी लोग क्लास के अंदर प्रेजेंट है वीडियो को लाइक एंड शेयर करते रहिए, लाइक काफी कम है यहाँ पर, ठीक है। आंसर क्या होगा इधर? आंसर हो जाएगा मैम मनोज पांडे, जो कि क्या है हमारे आर्मी चीफ हैं, उनको दिया गया। नेक्स्ट है यहाँ पर seventy third Berlin international film festival में होमेज और golden bear life time achievement के लिए बर्लिन जर्मनी में किसको दिया गया? मैम स्टीवन स्पीलबर्ग को दिया गया। नेक्स्ट यहाँ पर है डॉक्टर अब्दुल कलाम सेवा पुरस्कार किसको मिला है? तो डॉक्टर अब्दुल कलाम सेवा पुरस्कार दिया गया रवि कुमार सागर को। नेक्स्ट है यहाँ पर आपका फ्रेंच नेशनल ऑर्डर किसको मिला? तो नेशनल ऑर्डर लेने की पायल छनकाती हुई कौन जा रही है? पायल एस कंवर जा रही हैं। और क्या कवर करके ला रही है? नेशनल ऑर्डर कवर करके ला रही है, वो भी फ्रांस से। Next is here, name the personality from India who has received the UNEP 2022 Champions of the Earth Award in the Entrepreneurial Vision category in November 2022. Answer यहाँ पर क्या होगा?
बहुत अच्छे, इंडिया की पूर्णिमा देवी बर्मन जो है इनको दिया गया। Next is here, name the book that recently won JCB prize for literature. Answer हो जाएगा पैराडाइज ऑफ फूड। मुझे ये बताइए कि उर्दू में इसका नाम जो 2014 में ये लिखी गई थी, किस नाम से लिखी गई, उर्दू में इसका नाम क्या था? तो आंसर हो जाएगा नेमत खाना। किसने लिखी ये? खालिद जावेद ने लिखी। नेक्स्ट यहाँ पर है आपका who was recently honoured with the life time achievement award 2022 by the federation of Indian chambers chambers of commerce and industry FICCI. तो आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा मैम यहाँ पर correct answer is Rajendra Singh Pawar. Next है इधर S N P global corporate sustainability assessment निकाला गया, जिसने कहा मेटल और माइनिंग सेक्टर के अंदर एशिया पैसिफिक रीजन पर फर्स्ट कौन रहा लगातार चौथी बार चौथे साल, तो आंसर हो जाएगा हिंदुस्तान जिंक लिमिटेड। फिर यहाँ पर कंप्लीट GA कोर्स है ये मेरा। अगर आपको इंडिविजुअल सिर्फ जीए की तैयारी करनी है, current affairs, banking and financial awareness आपको स्ट्रॉन्ग करना है, तो आप मेरा पेड बैच ले सकते हैं। एट ट्वेंटी फोर का आपको मिल जाएगा, इससे आपको मैक्सिमम ऑफ मिल, मिलेगा SHEETAL कोड लगाने पर, तभी आपको एट ट्वेंटी फोर का मिलेगा, अदरवाइज पंद्रह सौ रुपये का ये कोर्स है। SHEETAL कोड यूज़ करेंगे तो एट ट्वेंटी फोर का आपको मिल जाएगा। इसके अलावा एफ सी आई का A G three crash course depot और जर्नल दोनों के लिए अवेलेबल है। चार सौ पाँच सौ से ज़्यादा एम सी क्यूज़ का प्रैक्टिस करेंगे, प्लस सारी थ्योरी क्लासेस आपको मिल जाएंगी। 1.5x 2x पे लगा के कंप्लीट कर लेना, फिर एमसीक्यूज़ लगाना, तो इससे आपका लास्ट के 10-15 दिन में बहुत अच्छा परफॉर्मेंस यहाँ पर हो पाएगा एग्जाम के अंदर, ठीक है। और इस पर भी SHEETAL कोड यूज़ करें to get maximum off on Oliveboard. Oliveboard पर कभी भी कुछ भी परचेज करते हो SHEETAL कोड का यूज़ करो, आपको मैक्सिमम डिस्काउंट उस वक्त पर जो भी चल रहा होगा वो SHEETAL कोड पर मिल जाएगा। इसके अलावा बैंकिंग सुपर एलीट जो है ये आपको 2624 में मिल जाएगा, छः महीने की वैलिडिटी के साथ में आता है ये। वैसे साढ़े तीन हज़ार का है, SHEETAL कोड यूज़ करोगे तो 2624 का मिलेगा। नेक्स्ट है यहाँ पर Cambridge dictionary of the word किसको मिला इस बार, तो आंसर हो जाएगा होमर को। कॉलिन डिक्शनरी पूछता तो मैं कहती परमा क्राइसिस, और अगर मरियम वेबस्टर बोलता तो मैं क्या कहती गैस लाइटिंग। गैस लाइटिंग यानी कि मिसलीड करना, किसी को धोखे से या जानबूझ के उसको गलत काम करने के लिए उसको उकसाना, ठीक है, जैसे कि एम डॉट गैस लाइटिंग करते हैं। नेक्स्ट इज यार, या मैं गैस लाइटिंग कर रही हूँ एम डॉट की इन बातों को, तो उसको थोड़ा एनकरेजमेंट मिल रहा है। ब्लॉक करना चाहिए मुझे एम डॉट को, मैं ब्लॉक कर चुकी हूँ अगर नहीं पता हो तो, लेकिन पता नहीं कहाँ से वो दोबारा से एक और एम डॉट का अकाउंट बना लेता है। Name the bank that has recently received a national award from the Pension Fund Regulatory and Development Authority for Atal Pension Yojana enrollment. Answer हो जाएगा कर्नाटक विकास ग्रामीण बैंक। नेक्स्ट है यहाँ पर अभ्युदय फ्रॉम उंचहर, तो ये तो आपका होमवर्क है जिसका आंसर आपको करना है कमेंट बॉक्स के अंदर, और टॉप टेन का लीडर बोर्ड आपको पता ही है। क्लास के पीडीएफ के लिए ज्वाइन करें on my Telegram channel Sheetal Sharma zero one. जिसने भी अभी तक यहाँ पर ज्वाइन नहीं किया फटाफट से ज्वाइन करें। क्लास की पीडीएफ के साथ साथ जितना भी क्लास रिलेटेड अपडेट्स है वो आपको यहाँ पर मिलता रहेगा। कल S B I P O prelims का एग्जाम है, तो जिनका भी कल एग्जाम है ऑल द बेस्ट गाइस, बढ़िया से करके आना। सबसे पहले तो आपको एग्जामिनेशन सेंटर पर टाइम से पहुंचना है। दूसरी चीज, आपको जितने भी आपके सर्टिफिकेट्स, जो भी डॉक्यूमेंट्स आपको चाहिए, सर्टिफिकेट बोल रही हो, एडमिट कार्ड और जो भी डॉक्यूमेंट्स आपको नेसेसरी हैं वो आपको लेके जाने हैं एक दिन पहले, यानी कि आज ही उनको चेक करके अभी करके फाइनल करके रख लेना। उसके बाद में आपको क्या करना है कि पॉजिटिव रहना है, काम माइंड से पेपर देना है, बहुत ज़्यादा एक्सपेक्टेशन नहीं लेके जानी है, लेकिन ऐसा भी नहीं है कि बिल्कुल ही स्लो पेस पे जा रहे हो, एकदम एक्टिव रहना, लेकिन सुपर या हाइपर एक्टिव होने की ज़रूरत नहीं है। सब बढ़िया होगा। All the best guys and wish you guys all the very best. तो कल क्लास नहीं होगी बारह बजे वाली, तो कल है एनालिसिस, तो आप एनालिसिस ज्वाइन करना, उसमें देखना किस टाइप का एग्जाम आया था, और ये सब कुछ मिलेगा आपको इसी चैनल पर। अब मिलती हूँ मैं आपसे मंडे को बारह बजे और ग्यारह बजे एफसीआई की क्लास के लिए। फिलहाल के लिए बस इतना ही। Thank you so much, bye bye and take care and wish you guys all the very best.